Hello and welcome to my channel. मेरा नाम विजय है और आज की वीडियो का टाइटल है C program to print boundary elements of matrix. तो इस प्रोग्राम में मुझे क्या करना है दोस्तों कि मेरे पास एक Matrix है फोर बाय फोर का, ठीक है। तो ये मुझे क्या करना है, ये मेरा इनपुट है, ठीक है, और मेरा जो आउटपुट रहेगा वो ये आना चाहिए। मतलब जो बाउंड्री एलिमेंट्स है, मतलब ये जो आउटलाइन पे जो है सिर्फ यही एलिमेंट क्या होना चाहिए, प्रिंट होना चाहिए, और बीच में जितने भी एलिमेंट्स है वो प्रिंट नहीं होना चाहिए, उनकी जगह स्पेस आना चाहिए, ठीक है। तो आइए इसे देखते हैं हम कैसे करेंगे। अब जैसे कि अगर ये मेरा ओरिजिनल Matrix है जो मैंने यूज़र से रीड किया है, ठीक है, तो इसको हम रोज और कॉलम के फॉर्म में देखेंगे। अब यहाँ पर आई मतलब रो और जे मतलब कॉलम, ठीक है। तो मुझे क्या करना है, ये जो आपको येलो कलर का जो पार्ट दिख रहा है, मुझे सिर्फ उतना ही पार्ट क्या करना है, प्रिंट करना है, ठीक है। तो अगर मैं सपोज ये मुझे पूरा का पूरा Matrix अगर प्रिंट करना है तो उसके लिए क्या कोड रहेगा हमारा, ये ऐसा कोड रहेगा, ठीक है, कि for I is equal to zero, I less than four, I plus plus, फिर हम करेंगे j is equal to zero, j less than four, j plus plus, ठीक है, और ए ऑफ आई जे को हम क्या कर देंगे, प्रिंट कर देंगे। तो ये पूरा का पूरा Matrix क्या हो जाएगा, प्रिंट हो जाएगा। तो यहाँ पे मैं कोई कंडीशन नहीं चेक कर रहा हूँ, मुझे सारे के सारे एलिमेंट्स क्या करना है, प्रिंट करना है। अब यहाँ पर दो लूप की यूज़ किया है मैंने। जब भी हम Two-dimensional array का यूज़ करेंगे उस समय हमें दो लूप यूज़ करना ही होता है। तो पहला लूप होता है रो के लिए और दूसरा लूप होता है कॉलम के लिए। अगर इस लूप को मैं एग्जीक्यूट करूंगा तो सारे नंबर प्रिंट हो जाएंगे, लेकिन मुझे क्या करना है, सिर्फ इतना ही पार्ट जो है ये स्किप करना है, इनकी जगह मुझे स्पेस लिखना है और बाकी सिर्फ ये जो बाउंड्री है इसकी, इसी को मुझे प्रिंट करना है, ठीक है। तो चलिए, मतलब अब हमें क्या करना है, हमें डिसीजन लेना है। तो यहाँ पर हम इफ का यूज करेंगे इस लूप के अंदर। अब सपोज मुझे अगर ये इतनी ही रो प्रिंट करना है तो इसके लिए मैं क्या कोड लिखूंगा, तो हम ये कोड लिखेंगे, देखिए बाकी पूरा पार्ट वही रहेगा, सिर्फ यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, if I is equal to zero, ठीक है, मतलब I is equal to zero अगर है तो ये सारे एलिमेंट्स क्या होने चाहिए, प्रिंट होने चाहिए, ठीक है। फिर j is equal to zero रहा तो भी चलेगा, j is equal to one, j is equal to two, j is equal to three, ठीक है। लेकिन आई की वैल्यू क्या होनी चाहिए, जीरो, और आई की वैल्यू जब जीरो रहेगी तब ही इतना पार्ट क्या होना चाहिए, प्रिंट होना चाहिए, ठीक है। लेकिन सपोज मुझे क्या करना है, अभी ये वाली रो भी प्रिंट करना है और ये कॉलम भी प्रिंट करना है, तो इसके लिए हम कंडीशन क्या लिखेंगे। अब यहाँ पे और एक कंडीशन बढ़ गई कि if i is equal to zero और j is equal to zero, मतलब अगर फर्स्ट रो है और अगर फर्स्ट कॉलम है तो ही क्या होना चाहिए, ये सारी चीज़ें प्रिंट होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आई की वैल्यू जीरो है, zero less than four, condition is true, फिर इस लूप पे आ गया j is equal to zero, j less than four. फिर हम यहाँ पे चेक करेंगे कि आई की वैल्यू जीरो है, हाँ है, j की वैल्यू जीरो है, हाँ, हाँ है, अब दोनों में से कोई भी एक कंडीशन ट्रू होती है तो ये पूरा पार्ट ट्रू हो जाएगा, ठीक है। मतलब ये वाला पार्ट फिर क्या होगा, एग्जीक्यूट हो जाएगा। तो मुझे अगर इस रो को और इस कॉलम को अगर प्रिंट करना है तो मुझे जे लूप के अंदर ये दो कंडीशंस मुझे देना होगा। सपोज मुझे ये वाली रो, जे वाला, ये j is equal to zero वाला कॉलम और j is equal to three वाला कॉलम प्रिंट करना है, तो फिर उसके लिए हम क्या करेंगे, उसके लिए अगेन कंडीशन हमारी क्या हो जाएगी कि if I is equal to zero, तो I is equal to zero के लिए ये वाली रो प्रिंट हो जाएगी। अगर j is equal to zero होता है तो ये वाला कॉलम प्रिंट हो जाएगा, और अगर j is equal to three होता है तो ये वाला कॉलम प्रिंट हो जाएगा, ठीक है। क्योंकि इसके अंदर हम क्या लिख रहे हैं, फिर एक्चुअल एलिमेंट को हम प्रिंट कर रहे हैं, ठीक है। और लास्ट में हम क्या करेंगे, अगर मुझे ये वाला रो भी प्रिंट करना है तो उसके लिए हम क्या करेंगे, अगेन इस वाले रो के लिए हम लिख रहे हैं I is equal to zero, इस वाले कॉलम के लिए हम लिख रहे हैं j is equal to zero, इस वाले कॉलम के लिए लिख रहे हैं हम j is equal to three, और अगर मुझे ये वाला रो अगर प्रिंट करना है तो हम लिख रहे हैं I is equal to three. ये चारों में से कोई भी एक कंडीशन ट्रू होती है तो ये वाला पार्ट एग्जीक्यूट होगा। लेकिन ये चारों के चारों कंडीशन अगर फॉल्स हो जाती है, मतलब suppose I is equal to हो जाता है वन और j is equal to हो जाता है वन, ठीक है ना, मतलब इस वाले पार्ट की मैं बात कर रहा हूँ, I is equal to one और j is equal to one, तो फिर क्या प्रिंट होना चाहिए, तो इसकी जगह प्रिंट होना चाहिए स्पेस। तो यहाँ पे तो कंडीशन फॉल्स हो गई, तो फिर हम एल्स में लिखेंगे प्रिंट एफ और यहाँ लिख देंगे हम स्पेस, ठीक है। तो इससे क्या होगा, इससे यहाँ पे एक ब्लैंक स्पेस प्रिंट हो जाएगी। सिमिलरली अगर आई की वैल्यू वन होती है और जे की वैल्यू टू होती है तो यहाँ पे तो कहीं कंडीशन पे नहीं है, आई की वैल्यू वन और जे की वैल्यू टू, मतलब ये चारों कंडीशन फॉल्स हो गई, ठीक है। और यहाँ पर हम लॉजिकल और का यूज़ कर रहे हैं, तो लॉजिकल और की डेफिनेशन क्या है कि जब सारे इनपुट ये फॉल्स हो तो पूरा का पूरा आउटपुट फॉल्स हो जाएगा, मतलब अगेन ये वाला पार्ट एग्जीक्यूट नहीं होगा और ये स्पेस यहाँ पर प्रिंट हो जाएगी, ठीक है। तो इसी तरीके से हमें क्या हमारा आउटपुट मिल जाएगा। तो आइए इसका हम आउटपुट देख लेते हैं प्रैक्टिकली। तो देखिए दोस्तों, ये वो प्रोग्राम है जो मैंने अभी आपको समझाया है। यहाँ पर देखिए मैंने डिक्लेयर किया है integer a of four by four. यहाँ पे आप कोई भी Matrix ले सकते हो, ठीक है। मैंने यहाँ पे फोर बाय फोर लिया है। फिर आई कॉमा जे, अगर मैं two-dimensional array का यूज़ कर रहा हूँ तो मुझे दो लूप यूज़ करना है और दो लूप के लिए दो लूप वेरिएबल, एक आई और एक जे। तो यहाँ पे फिर हम क्या करेंगे, प्रिंटफ के थ्रू हम यूजर को एक मैसेज डिस्प्ले करेंगे, enter four by four matrix. फिर यूजर सिक्सटीन एलिमेंट्स जो है एंटर करेगा, वो हम इस एरे में क्या कर देंगे, स्टोर कर देंगे। फिर यहाँ पर जो मैंने लिखा है इनपुट और ये अगेन यहाँ पे लूप लिखा है, तो इसके थ्रू हम क्या करने वाले हैं, जो हमने एरे रीड किया है उसको हम डिस्प्ले कर रहे हैं, ठीक है, मतलब एक्चुअल जो है भाई हमारा इनपुट है उसे हम डिस्प्ले कर रहे हैं, और ये है हमारा एक्चुअल लूप जो हमें हमारा आउटपुट देगा कि for I is equal to zero, I less than four, J is equal to zero, J less than four. और देखिए यहाँ पे वो सारी कंडीशंस मैंने अभी लिखा है जो मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले बताया था। ठीक है, तो इसमें से एक भी कंडीशन ट्रू होती है तो हम नंबर प्रिंट करेंगे, एक भी कंडीशन मतलब, और यहाँ पे सारी कंडीशन फॉल्स हो जाती है तो फिर हम क्या करेंगे, स्पेस को प्रिंट करेंगे। ठीक है, तो आइए इसका आउटपुट हम देख लेते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे बोल रहा है enter four by four matrix. ठीक है, तो ये मैंने इनपुट अभी क्या कर लिया, एंटर कर दिया है। देखिए आउटपुट इसका, देखिए ये हमारा इनपुट है जो हमें हमने रीड किया था और ये उसका आउटपुट है। ठीक है दोस्तों, आई होप आपको ये वीडियो जो है समझ में आया होगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। Thanks for watching.